ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कार्तिक मास की। कार्तिक मास के दौरान यदि आप एक जगह स्नान कर लेते हैं तो इससे बड़े से बड़ा पाप भी नष्ट हो जाता है। यदि आप इस एक जगह कार्तिक मास में स्नान करते हैं तो इससे मिलने वाले पुण्य कभी भी समाप्त नहीं होते हैं। इस बात को स्वयं भगवान श्री नारायण ने बताया है। इसके अलावा यदि आप कभी भी भगवान श्री हरि की पूजा करते हैं, भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, तब गलती से भी इन पुष्पों को भगवान विष्णु को ना ही अर्पण करना चाहिए, ना ही भगवान विष्णु की पूजा में इन फूलों को चढ़ाना चाहिए, ना ही भगवान विष्णु की इन पूजा में कभी भी इन फूलों का उपयोग ही करना चाहिए। यदि गलती से भी आप इन पुष्पों को भगवान विष्णु को अर्पण करते हैं तो इससे भगवान विष्णु अत्यधिक नाराज़ होते हैं, भक्तों को प्रकोप का सामना करना पड़ता है और इसके साथ ही आपने जीवन भर जितने भी पुण्य कर्म किए हैं, जितनी भी भक्ति की है, उन सभी का नाश भी होता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे ऐसे कौन-कौन से पुष्प हैं जिन्हें गलती से भी भगवान विष्णु की पूजा में नहीं अर्पण करना चाहिए और एक ऐसी जगह जहाँ यदि किसी भी मनुष्य को अपने पापों को धुलना हो, मोक्ष की प्राप्ति करनी हो, भगवान विष्णु को प्रसन्न करना हो, तो इस एक जगह पूरे जीवन में जरूर स्नान करना चाहिए। आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी को उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। एक बार शंखासुर दानव के भय से जितने भी वेद मंत्र हैं वह सभी समुद्र में जाकर छिप गए थे ताकि उनकी रक्षा हो सके। तब भगवान विष्णु की जितने भी देवी देवता हैं और ब्रह्मा जी सभी ने स्तुति की। उस समय भगवान विष्णु घोर निद्रा में थे। भगवान विष्णु को अनेक प्रकार से उन्होंने प्रसन्न किया, भगवान विष्णु की स्तुति की। उसके बाद भगवान विष्णु को अर्घ, पाद, आचमन और इसके अलावा गंध, धूप, दीप इत्यादि से प्रसन्न किया। जब भगवान विष्णु निद्रा काल से जागे तब उन्होंने शंखासुर का वध किया और जितने भी वेद मंत्र थे उन सभी को मुक्त कर दिया। जिस स्थान पर वेदों को मुक्त किया गया था उसी स्थान पर यज्ञ किया गया, जिसे महायज्ञ कहा जाता है।
और उन यज्ञ के प्रताप से इसके साथ ही महर्षियों के तपोबल से वह धरती और भी अधिक पवित्र हो गई। इसी स्थान को प्रयाग के नाम से जाना जाता है। भगवान विष्णु ने कहा, यह स्थान पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ पुण्य की वृद्धि करने वाला है एवं भोग तथा मोक्ष प्रदान करने वाला है। साथ ही यह समय भी महापुण्यमय और ब्रह्मघाती आदि महापापियों की भी शुद्धि करने वाला है तथा इस स्थान पर दिए गए दान कभी भी अक्षय पुण्य को देने वाले होते हैं। इसी स्थान पर राजा भगीरथ गंगा माँ की स्तुति करेंगे और तब गंगा माँ को पृथ्वी पर अवतरित होना पड़ेगा। जब सूर्य मकर राशि में स्थित होंगी, उस समय यहाँ स्नान करने वाले मनुष्यों के सब पाप नाश हो जाएँगे। यह काल भी मनुष्यों के लिए सदा महान पुण्य देने वाला है। इसलिए कार्तिक मास में प्रयागराज में स्नान करने का सर्वाधिक महत्व माना जाता है। कार्तिक मास में जो भी भक्त प्रयागराज में स्नान करता है, उसकी बड़े से बड़े पाप भी नाश हो जाते हैं। अब हम जानते हैं भगवान विष्णु की पूजा में गलती से भी किन चीज़ों को नहीं चढ़ाने चाहिए। दोस्तों, हमारे धर्म ग्रंथों में इस बात का उल्लेख किया गया है, भगवान विष्णु की पूजा में शिरीष, धतूरा, गिरजा, चमेली, केसर, कंदार और कटहल के फूल गलती से भी नहीं चढ़ाने चाहिए। भगवान विष्णु की पूजा में गलती से भी चावलों को भी नहीं चढ़ाना चाहिए। ऐसा करने से भगवान विष्णु नाराज़ होते हैं और मनुष्य को अनेक प्रकार के कष्टों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये जानकारी आप सभी को बहुत अधिक पसंद आई होंगी। वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।